Probability में तीन किस्म के बेसिक क्वेश्चन आप लोगों को आने चाहिए। सबसे पहले होता है कॉइन के प्रॉब्लम, दूसरे प्रॉब्लम होते हैं डाई के प्रॉब्लम, और तीसरे प्रॉब्लम होते हैं कार्ड के प्रॉब्लम। ये इसके एमसीक्यूज आपको बहुत जगह पे नजर आते हैं। अगर किसी यूनिवर्सिटी में तीन लेट कर लो प्रोबेबिलिटी के सवाल आ रहे हैं तो उसमें से दो सवाल इन्हीं से रिलेटेड होंगे, तीसरा सवाल कोई अलग से वो एडिशनल या मल्टीप्लिकेशन का आपको दे देंगे वो। तो ज़रा थोड़ी सी मैं बेसिक बात बता देता हूँ ताकि आपको असूल समझ आ जाए कि इन सवालों को आपने कैसे करना है। आ, मैं कुछ एग्जाम्पल्स आप लोगों को बताता हूँ यहाँ से। आ, पहले हम कॉइन का देख लेते हैं, फिर हम आ, बाकी पे आ जाते हैं। सबसे पहली बात ये जहन में रखना कि अगर आप एक कॉइन को टॉस करते हो तो आपके पास दो चांसेस होते हैं, आ, या तो हेड आएगा या टेल आएगा एक कॉइन को टॉस करने के। अगर आपने दो कॉइन एक साथ टॉस किए हैं या एक कॉइन को दो दफा टॉस किए, एक ही बात है, तो फिर आपके पास चार चांसेस हो जाएंगे। चांसेस निकालने का फॉर्मूला ये होता है टू की पावर एन। अगर आपने एक दफा कॉइन टॉस किया है तो टू की पावर वन मतलब दो आउटकम आएंगे, या तो हेड या टेल। मैं लिख देता हूं। तो अगर एक कॉइन आपने टॉस किया है तो आपके पास सैंपल स्पेस क्या होगा, हेड टेल, या तो हेड आ जाएगा या टेल आ जाएगा। अच्छा, अब अगर आपने आ, दो दफा कॉइन टॉस किया है या एक कॉइन को दो दफा किया या दो कॉइन को एक दफा किया एक साथ, दोनों का मतलब एक ही होगा, तो टू की पावर टू मतलब फोर। आपके पास कितना आउटकम आएंगे, चार आउटकम आएंगे। और वो कौन कौन से होंगे, पहले पे हेड आ गया, दूसरे पे टेल, पहले पे हेड दूसरे पे हेड, अच्छा पहले पे टेल दूसरे पे हेड, पहले पे टेल और दूसरे पे भी टेल, ये चार आउटकम आ जाएंगे। अच्छा, अब अगर आप एक कॉइन को तीन दफा टॉस करोगे तो अगेन एन की जगह थ्री पुट करो, टू की पावर थ्री मतलब एट। अब आपके पास कितने आउटकम आएंगे, आठ आउटकम आएंगे। और जरा होंगे क्या, मैं लिख देता हूं, फिर जरा इसको नोट कर लेना। आपके पास आठ किस्म के आउटकम आ जाएंगे, सब मैंने आप लोगों को लिख दिए हैं। अब कंसीडर कर लो जैसे आपने तीन कॉइन टॉस किए हैं, पहले पे हेड आ जाए, दूसरे पे हेड आ जाए, तीसरे पे भी हेड आ जाए। अच्छा, पहले पे हेड आ जाए, दूसरे पे हेड आ जाए, तीसरे पे टेल आ जाए, ठीक है, इस टाइप की पॉसिबिलिटीज है। पहले पे टेल, दूसरे पे भी टेल, तीसरे पे हेड, ठीक है। इसी तरह आप टू कॉइन को भी देख सकते हो, पहले पे टेल आ जाए, दूसरे पे हेड आ जाए, और एक कॉइन जब टॉस करोगे फिर तो हेड एंड टेल ही होगा, और तो कुछ नहीं होगा इसके अंदर। अब इससे रिलेटेड वो डिफरेंट एग्जाम्पल आपसे पूछ सकते हैं। मैं तीन चार एग्जाम्पल डिस्कस कर लेता हूं, क्योंकि मैंने आप लोगों को डायरेक्ट एग्जाम्पल भी लेके नहीं गया, मैंने आपको असूल बता दिए। अब इससे रिलेटेड कुछ भी वो आपको दे दें, आप लोग कर लोगे। कैसे, मैं दो तीन एग्जाम्पल बताता हूं, आपको पूरी बात समझ आ जाएगी। जैसे लेट कर लो, अगर आपसे बोला जाए, हाँ बोलो,
थर्ड वाले में सर, ये जो आपने थर्ड वाले में ये हेड हेड टेल और टेल हेड हेड ये सेम नहीं है?
किधर इन दोनों की बात कर रहे हो?
हेड हेड टेल और टेल हेड जी।
नहीं नहीं, ऑर्डर मैटर नहीं कर रहा है इसके अंदर। मतलब आपने कॉइन टॉस किया, पहली दफा हेड आया, दूसरी दफा हेड आया, तीसरी दफा टेल आया। ये बात डिफरेंट है कि पहली दफा आपका टेल आ जाए, दूसरी दफा हेड आ जाए, तीसरी दफा हेड आ जाए, तो दोनों बातें आपस में डिफरेंट होंगी, सेम नहीं होंगी। इसको आप इस तरह समझ लो कि तीन मैच हो रहे हैं, ठीक है। पहले मैच में हेड आ रहा है किसी दो टीम के दरमियान, फिर दूसरे में हेड आ रहा है, फिर तीसरे में टेल आ रहा है। ये बात डिफरेंट है इससे कि पहले टेल आ जाए, फिर हेड आ जाए, फिर हेड आ जाए, डिफरेंट हो जाएगी ना पूरी चीज। अच्छा, अब मैं कुछ दो तीन एग्जाम्पल करवाता हूं, आपको यहां पे बात समझ आएगी। सबसे पहले दो कॉइन जो है ना, एक कॉइन की तो काफी इजी होती है यार, वो तो आप लोग खुद देख लोगे। दो कॉइन पे जरा आ जाओ, और अगर आपसे बोला जाए कि टू कॉइन को हमने टॉस किया है, प्रोबेबिलिटी बताओ कि आपके पास एग्जैक्टली वन टेल आए। प्रोबेबिलिटी बताओ कि आपके पास एग्जैक्टली वन टेल आए। अब आपने दो कॉइन को टॉस किया है, टू कॉइन टॉस किए हैं आपने, और आपने बताना है प्रोबेबिलिटी कि एग्जैक्टली वन टेल आया आपके पास। तो आप किस तरह प्रोबेबिलिटी निकालोगे? सबसे पहले आप डिनोमिनेटर में लिखोगे टोटल आउटकम कितने हैं, भाई चार आउटकम है यहाँ पे, चार लिख दोगे। उसके बाद आप लिखोगे कि जो इवेंट है इसको कितने केस फेवर कर रहे हैं। एग्जैक्टली वन टेल का मतलब क्या है, कितने इवेंट है, देखो इसमें एक टेल आ रही है, इसमें एक टेल आ रही है, that's it. ये दो ऐसे आउटकम है जिसमें एग्जैक्टली एक टेल आ रही है, इसमें कोई भी टेल नहीं है और इसमें दो टेल आ रहे हैं। तो इसका मतलब इस वाले इवेंट को ये दो केसेस जो हैं ये फेवर कर रहे हैं। आप यहाँ पे टू लिख दो, तो प्रोबेबिलिटी यहाँ पे क्या हो जाएगी, वन अपॉइंट टू, मतलब फिफ्टी परसेंट हो जाएगी। अब एक और एग्जाम्पल करवाता हूँ, फिर कोई सवाल हो तो पूछ लेना। अच्छा अच्छा अब है two coin are toss simultaneously, the probability of obtaining at least one tail. अच्छा, तीन वर्ड होते हैं, एक का मतलब एक होता है एग्जैक्टली, जिसका मतलब होता है एग्जैक्ट यही चीज हो। The exactly one tell का मतलब कि एक ही टेल होनी चाहिए, ना एक से ज्यादा ना एक से कम। दूसरा वर्ड होता है at least one tail. At least का मतलब होता है कम से कम तो वन हो, ज्यादा से ज्यादा दो भी आ सकती हैं। और इस वाले केस में तीन कॉइन के तीन कॉइन के केस में ज्यादा से ज्यादा तीन भी आ सकती हैं। तो एटलीस्ट का मतलब ये होता है। और एक और वर्ड होता है जिसको बोलते हैं एटमोस्ट। एटमोस्ट का मतलब ये होता है कि ज्यादा से ज्यादा, अगर मैं आपको बोलूं एटमोस्ट वन टेल, ज्यादा से ज्यादा एक टेल आए, कम से कम ना भी आए, ठीक है, ज्यादा से ज्यादा एक आनी चाहिए। तो तीन अंग्रेजी के वर्ड हैं, जब आप ये seven point one two three कर लोगे ना, उसमें आपको काफी ये वर्ड मिलेंगे, तब आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी। इन तीनों का मतलब क्या होता है, किस तरीके से आपने सॉल्व करना है। जैसे इस सवाल में उन्होंने बोला हुआ है कि दो कॉइन को टॉस किए, बताओ कि आपके पास प्रोबेबिलिटी क्या होगी एटलीस्ट वन टेल आने की, मतलब कम से कम एक टेल, ज्यादा से ज्यादा दो भी आ सकती हैं। तो अब इसके केस कितने फेवरेबल कर रहे हैं, सेम प्रॉब्लम है, टू कॉइन है हमारे पास, लेकिन अब बात बोली गई है एटलीस्ट वन टेल की।
तो देखो इसमें एक टेल आ रही है, एटलीस्ट वन टेल तो है ना, इसमें देखो है ही नहीं, उन्होंने बोला था कम से कम एक टेल तो होना, इसमें तो है ही नहीं। अच्छा इसमें एक टेल है, ठीक है, इसमें दो टेल है, बिल्कुल सही बात है। उन्होंने बोला था कम से कम एक टेल हो, ज्यादा से ज्यादा दो भी हो सकती हैं, उसमें तो कोई मसला नहीं है। इसका मतलब ये भी केस जो है ये आपको फेवर कर रहा है। तो यहाँ पे तीन आउटकम हो जाएंगे, टोटल फोर थे, प्रोबेबिलिटी थ्री अपॉन फोर या आप सेवेंटी फाइव परसेंट कह सकते हो, ठीक है। तो ये दो सवाल मैंने करवाए, उम्मीद है आपको बात समझ आ गई होगी। अब इससे रिलेटेड वो कुछ भी पूछ लें, अगर आपको ये चीज़ पता है ना, तभी मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि एग्जाम्पल पे ना जाया करो, पहले थ्योरी समझा करो। आपको अगर ये चीज़ समझ आ जाए ना, वो एग्जाम्पल कुछ भी चेंज कर दें। जैसे अब मैं आप लोगों को एग्जाम्पल देता हूँ, आप लोग मुझे हंड्रेड परसेंट यकीन है उसका जवाब दे दोगे। एग्जाम्पल मैं देता हूँ आपको, ज़रा कौन सी दें, हाँ, two coin are toss simultaneously, गौर से सुनना, the probability of obtaining no tail, probability बताओ कि आपके पास टेल ना आए, क्या होगा?
सर वन अपॉन फोर नहीं होगा
वन अपॉन फोर होगा। कैसे निकाला है?
सर, क्योंकि तीनों के अंदर वो टेल आ रहा है, एक के अंदर ही सिर्फ हेड हेड है।
बस ये सवाल है, जवाब है कि भाई उन्होंने बोला था प्रोबेबिलिटी बताओ कि टेल ना आए, तो एक ही ऐसा केस है कि जिसके अंदर टेल नहीं आ रहा, बाकी सबके अंदर आ रहा है। तो केस वन है और टोटल आउटकम कितने थे, फोर, तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी one upon four, twenty five percent. तो ये बात होती है कि अगर आप किसी को असूल बता दो ना तो वो सवाल खुद कर सकता है, ये फायदा होता है खुद मुख्तार करने का, ठीक है। हाँ बिल्कुल सही बताया आपने भी। तो अब इससे रिलेटेड जितनी एग्जाम्पल आ जाए पीडीएफ में होंगे जो मैंने आप लोगों को दिया होगा, उसमें आप लोग ट्राई कर लेना। अब जल्दी से तीन कॉइन पे आ जाओ, दो तीन एग्जाम्पल मैं और डिस्कस कर लेता हूँ इसकी। लिखा हुआ है तीन कॉइन को आपने टॉस किया है, प्रोबेबिलिटी बताओ कि आपके पास टू हेड और वन टेल आए। क्या आपने तीन कॉइन को टॉस किए, बताओ कि दो हेड और एक टेल हो। अभी आप लोग ही मुझे बता दो, मैं जरा सवाल लिख देता हूं कि तीन कॉइन को टॉस किया है भाई, दो हेड आए और एक टेल आए, क्या प्रोबेबिलिटी है इसकी? मैं एक चीज बता देता हूं कि टोटल आउटकम कितने इसके अंदर, आठ है ना, तो नीचे आठ आएगा। अब बताओ ऊपर क्या होगा। ये मुश्किल हो गया तुम लोगों के लिए क्या? आ,
सर थ्री आएगा शायद।
हाँ मे बी थ्री आएगा। आ, दो हेड, देखो इसके अंदर दो हेड एक टेल, दो हेड एक टेल, दो हेड एक टेल, बाकी जितने भी आउटकम है उसके अंदर दो हेड और एक टेल नहीं है। सिर्फ ये तीन ऐसे आउटकम हैं जिनके अंदर दो हेड और एक टेल आ रहे हैं, that's it. हाँ तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री अपॉन एट, ये है। अच्छा मैं एक और एग्जांपल देता हूँ, probability of obtaining all head, क्या आपके पास सारे हेड आए, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है?
One divided by eight.
हाँ, एक हेड, एक ही ऐसा आउटकम है जिसके अंदर तीनों हेड आ रहे हैं, बाकी जितने भी हैं तीनों हेड नहीं आ रहे, इसी के अंदर आ रहे हैं, तो वन अपॉन एट ये है पूरी प्रोबेबिलिटी। उसके बाद एक आखिरी बहुत ईजी सवाल है कि प्रोबेबिलिटी बताओ कि आपके पास ना हेड आए ना टेल आए, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी?
Zero upon eight.
हाँ मतलब जीरो हो जाएगी, ऐसा पॉसिबल नहीं है। जब आप तीन कॉइन टॉस करोगे है या तो हेड आएगा या टेल आएगा, ऐसा पॉसिबिलिटी नहीं है कि आपके पास हेड भी नहीं आए टेल भी ना आए, जीरो प्रोबेबिलिटी। तो ये कॉइन प्रॉब्लम जो है ये अब कुछ भी आ जाए आपके पास, ज्यादा से ज्यादा तीन कॉइन के आते हैं, बनाने को तो आप कुछ भी बना दो। हाँ पांच कॉइन के बारे में ये आ सकता है कि यार जब हम पांच कॉइन को टॉस करेंगे तो कितने आउटकम आएंगे, तो फॉर्मूला मैंने आपको बताया हुआ है टू की पावर फाइव मतलब थर्टी टू आउटकम आ जाएंगे। ये सवाल पूछा जा सकता है, वरना तीन कॉइन तक ही वो प्रोबेबिलिटी के सवाल पूछते हैं। स्क्रीनशॉट ले लो इसका जल्दी से।
सर वो ये नहीं कह सकते फोर कॉइन के अंदर बताओ कि दो हेड और एक टेल कब आएंगे?
यार वो सवाल असल में बड़ा हो जाता है, बनाना चाहो तो तुम लोग सोलह उसके आउटकम बना सकते हो, लेकिन पहले तुम आउटकम बनाओगे सोलह, मुश्किल होगा, उसके बाद आंसर बताओगे तो नॉर्मली नहीं आते, तुम कहीं भी देख लो नहीं आते। लेकिन अगर आ जाए तो कोई मुश्किल बात नहीं है। तुम सबसे पहले सोलह आउटकम बनाना, ये तुमने करना है, अरेंज करना है, हेड टेल हेड टेल करके सोलह बना लेना, जैसे सबसेट बनाते हो ना वैसे उस टाइप का कॉन्सेप्ट होगा। उसके बाद आप देख लेना जो सवाल ने पूछा हुआ, लेकिन देते नहीं है क्योंकि सोलह आउटकम बनाना एक हेक्टिक काम हो जाएगा। अच्छा अब जो प्रॉब्लम है आ, उनको आप कहते हो डाई प्रॉब्लम। डाई प्रॉब्लम या तो एक डाई रोल किया है उसका आ जाता है, या दो डाई रोल किए हैं, क्योंकि दो डाई जब आप रोल करते हो थर्टी सिक्स आउटकम आते हैं, तो ऑलरेडी ये सवाल बहुत बड़ा हो चुका होता है, तो ज़्यादा ज़्यादा इसका देते हैं या वो एक डाई का ही देते हैं। तीन डाई में टू की पावर सिक्सटीन हो जाएगा, सॉरी टू सिक्सटीन हो जाएगा, तो दो सौ सोलह आउटकम को हैंडल करना एक नॉर्मल बंदे के लिए ईजी बात नहीं होगी। तो या तो वो कहते हैं कि भाई एक डाई जो है वो रोल हुआ है, या वो आपको बोलेंगे भाई दो। अच्छा डाइस का मतलब होता है प्लूरल, ये सिंगुलर होता है, ये प्लूरल होता है, या दो डाई रोल किए हैं। तो इसके आउटकम निकालने का तरीका क्या होता है, सिक्स की पावर एन। एक कॉइन करोगे तो सिक्स की पावर वन सिक्स आउटकम आएंगे। इसमें अगर आपने दो किए हैं तो सिक्स की पावर टू मतलब थर्टी सिक्स। अभी आउटकम निकालना थर्टी सिक्स, ये लिस्ट बनाना मुश्किल है, मैं आपको टेबल से बात समझा दूंगा। ये करना तो काफी इजी है। इसके आउटकम कौन कौन से होंगे, one two three four five six. जब आप एक डाई फेंकते हो तो छह ही आउटकम है, इस छह में से कुछ भी आ जाएगा। लेकिन जब आप दो डाई फेंकते हो तो फिर आउटकम थोड़े डिफरेंट हो जाते हैं, तो उसको हम जरा टेबल से समझते हैं किस तरह आउटकम आएंगे।
पहले पे वन आ जाए, दूसरे पे वन आ जाए। मैं एक रॉ जब फिल कर देता हूं आपको बात समझ आ जाएगी क्या इसके अंदर कॉन्सेप्ट होगा कि पहली डाई आपने फेंकी वन आया, दूसरी फेंकी उस पर भी वन आया। या इसको आप इस तरह भी समझ सकते हो, एक डाई को आपने दो दफा रोल किया, ये भी आप समझ सकते हो। पहली दफा रोल किया वन आया, दूसरी दफा रोल किया वन आ गया। अच्छा, पहली दफा रोल किया वन आया, दूसरी दफा रोल किया टू आ गया, फिर वन थ्री, इसी तरह वन फोर, इसी तरह वन फाइव, इसी तरह वन सिक्स, छह आउटकम आ गए इस तरह। फिर दोबारा आप इस तरह कर सकते हो, पहली डाई पे टू आ जाए, दूसरी पे वन आ जाए, टू वन, फिर two two, two three, two four, two five, two six, इस तरह लिख दोगे। फिर three one, three two, three three करते करते आप टोटल छह इसके अंदर होंगे, छः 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 करते टोटल थर्टी सिक्स आउटकम आ जाएंगे। मैं आखिरी जरा रॉ फिल कर देता हूँ, सिक्स वन हो जाएगा, सिक्स टू, फिर सिक्स थ्री, इसी तरह पहली पे सिक्स, दूसरी पे फोर, सिक्स फाइव और एंड पे सिक्स सिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो थर्टी सिक्स आउटकम आपके पास आ जाएंगे। अब इनके सवाल किस तरीके से आते हैं वो जरा हम देख लेते हैं। आउटकम का कहाँ है, आउटकम की कहानी तो यही होती है, दो कॉइन का आपको दे देंगे, दो डाइस का। सबसे पहले एक डाई की बात करते हैं। अगर आपको ये बोला जाए, अच्छा इसके तो मैंने काफ़ी प्रॉब्लम आपको करवाए हुए हैं, बस मैं एक और प्रॉब्लम करवा देता हूँ ताकि और बात समझ आ जाए कि एक डाई को आपने रोल किया है, मुझे प्रोबेबिलिटी बताओ इस चीज़ की। वन डाई आपने रोल किया है, प्रोबेबिलिटी बताओ कि जो आपके पास नंबर आए वो ग्रेटर देन या इक्वल हो फोर के, क्या प्रोबेबिलिटी होगी? क्या आपके पास कोई भी नंबर हो वो या तो फोर हो या फोर से ग्रेटर हो, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी? तो कोई स्टूडेंट बताना चाहता है तो बता दें, मैं बता देता हूं। देखो इसका सिंपल आंसर ये है कि आप देखो कि नंबर फोर भी आ सकता है, फोर से ग्रेटर भी आ सकता है। तो आप देखो फोर एक ही तरीके से आ सकता है, फोर से ग्रेटर कौन कौन से नंबर है, फाइव और सिक्स। तो इसका मतलब ये जो इवेंट है ना, फोर से ग्रेटर नंबर आना और फोर भी आ सकता है, इसको कितने केस फेवर कर रहे हैं, तीन केस फेवर कर रहे हैं। तो यहां पे आप थ्री लिख दोगे, आंसर आ जाएगा वन अपॉइंट टू। तो फोर से ग्रेटर या फोर के बराबर नंबर आने के कितने चांसेस हैं, वन अपॉइंट टू, मतलब फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं। मीटिंग एंड हो रही है, मैं आप लोगों को लिंक सेंड करता हूँ। तो एक डाई की तो मैंने आप लोगों को जब प्रोबेबिलिटी समझाई है तब मैंने काफ़ी इसकी एग्जाम्पल दी थी। जो दो डाई के प्रॉब्लम है ना वो थोड़ा मसला कर सकते हैं, तो वो ज़रा मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अच्छा, सवाल ये है कि दो डाई को रोल किया है, बताओ probability that sum of their points is nine. कहने का मतलब आपने डाई को रोल किया कोई नंबर आया, फिर आपने दोबारा रोल किया कोई नंबर आया, प्रोबेबिलिटी बताओ कि उन जब दोनों नंबर को आप ऐड कर रहे हो तो आपके पास नाइन आ रहा है, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है? तो अगर तो आपके पास टेबल है, मैं यहां पे पहले सवाल लिख देता हूं, सवाल क्या था? हाँ, सम ऑफ सम कितना आना चाहिए? नाइन आना चाहिए। अब आप जरा देख लो इसमें सम किस पे नाइन आ रहा है। पहली रॉ में तो एटलीस्ट आपको नहीं मिल सकता, क्योंकि वन प्लस वन टू होता है, one plus two three, one plus three four, up to one plus six क्या होता है? सेवन होता है। मतलब पहले अगर डाई पे वन आ रहा है, दूसरी पे सिक्स आ रहा है, तो इनका सम जो है वो सेवन के बराबर होगा, नाइन तो नहीं हो सकता। इसी तरह दूसरी रॉ में भी नहीं हो सकता ये, क्यों? क्योंकि मैक्सिमम क्या होगा, टू सिक्स में जब ऐड होगा तो यहाँ पे एट आ रहा होगा, नाइन नहीं आ सकता। नाइन कैसे आएगा? तीसरी रॉ में आएगा कि जब पहली डाई पे थ्री आए और दूसरी डाई पे सिक्स आए, तो थ्री और सिक्स को जब आप ऐड करोगे तो आपस में क्या नंबर हो जाएगा? नाइन आ जाएगा। ठीक है। अच्छा, फिर अगर आप चौथी रॉ पे आओ तो पहली पे अगर फोर आ जाए और दूसरी पे अगर फाइव आ जाए, मतलब बिल्कुल इसके नीचे, तो अब इनका सम क्या हो जाएगा? नाइन के बराबर हो जाएगा। अगर आप पांचवी रॉ को देखो तो अगर पहली पे फाइव आ जाए और दूसरी पे फोर आ जाए तो अब इनका सम जो है वो क्या हो जाएगा? नाइन के बराबर होगा। एग्जैक्टली नाइन के बराबर होना चाहिए। और छठी रॉ में ये वाला है कि पहली पे सिक्स आ जाए, दूसरी पे थ्री आ जाए, तो उनका नाइन हो जाएगा। तो टोटल कितने हैं ये? One two three four. Four ऐसे आउटकम है यहाँ पे जिनमें अगर आप ऐड करते हो तो वो किसके बराबर होता है? नाइन के बराबर होता है। तो प्रोबेबिलिटी क्या आएगी? टोटल आउटकम कितने हैं भाई? थर्टी सिक्स, और जो ये वाला इवेंट है इसको कितने केस फेवर कर रहे हैं? फोर, तो आंसर क्या हो जाएगा? One upon nine. तो प्रोबेबिलिटी यहाँ पे क्या होगी? One upon nine. तो सम के प्रॉब्लम बड़े आ रहे होते हैं, तो इसका सिंपल हल ये होता है कि आप इस तरह टेबल बनाओ, उसके बाद जो भी सवाल बोला जाए, अगर आपको यहाँ पे बोलते हैं कि सम इलेवन आए तो एटलीस्ट चौथी रॉ में भी पॉसिबल नहीं है, पांचवी रॉ में सम इलेवन आ सकता है कि जब फाइव और सिक्स को आप ऐड करोगे। तो इस हिसाब से आप देख लेना, बस अगर आपने ये टेबल बना ली तो फिर आपके लिए ईजी हो जाएगा, आप कुछ भी सवाल का आंसर दे सकते हो। अच्छा, मैं कोई और सवाल करवा देता हूँ। सम थर्टीन के बराबर ये सब हो गए। अच्छा, एक आखिरी सवाल है, what is the, ये मेरे पी डी एफ में भी होगा, what is the probability of obtaining a sum of seven और इलेवन। क्या आपके पास या तो सेवन आ जाए, आ, भाई आप आ, बाद में आपने जो हरकत की थी ना, आप रिमूव हो गए थे, टॉपिक मैंने पूरा पढ़ा दिया, आप जो फिंगर वाला सवाल है ना उसको जाके आप सॉल्व करो, ठीक है। अच्छा, तो सम इन्होंने बोला है कि प्रोबेबिलिटी बताओ कि या तो आपके पास सेवन सम आए या आपके पास इलेवन आए, सेवन या इलेवन। अब ये कैसे निकालोगे आप? आप बस देखो यहाँ पे वो वाले केसेस जिसमें सम सेवन आ रहा है या इलेवन आ रहा है, आप ढूंढते हैं वो वाले केसेस। देखो पहले पे सेवन आ सकता है इस वाली जगह पे, वन प्लस सिक्स क्या होता है? सेवन के बराबर होता है, इसको आप नोट कर लो, ठीक है। या तो सेवन आना चाहिए या इलेवन आना चाहिए। अब आपने खुद स्पॉट करना है कि ये कहाँ कहाँ पे हो रहा है। दूसरी रॉ में देखो इलेवन तो पांचवी रॉ में ही आएगा, जब फाइव को आप सिक्स में ऐड करोगे, पांचवी रॉ से ऊपर इलेवन नहीं आ सकता, ठीक है। तो आप सेवन ढूंढो, सेवन कहाँ कहाँ आ रहा है।
टू को जब आप फाइव में ऐड करोगे तो यहाँ पे सेवन आ जाएगा, एक ये कर लिया आपने। थ्री को जब आप फोर में ऐड करोगे तो आपके पास सेवन आ जाएगा, एक आउटकम ये हो गया। इसी तरह फोर को जब आप थ्री में ऐड करोगे तो आपके पास सेवन आ जाएगा। तो सेवन वाले केसेस यहां तक आपने कर लिए। अब पांचवी वाली रो पे सेवन वाला केस भी होगा कि जब फाइव को आप टू में ऐड करोगे तो सेवन भी आ जाएगा और इलेवन वाला भी होगा कि फाइव को जब आप सिक्स में ऐड करोगे यहाँ पे तो फाइव प्लस सिक्स क्या होगा, इलेवन होगा। तो इसको भी आपने नोट कर लिया। और आखिरी वाले रो में सेवन का केस क्या, ये वाला कि सिक्स प्लस वन सेवन, और इलेवन वाला क्या होगा, ये वाला होगा। तो ये आपके पास टोटल सारे केसेस हैं जो इस इवेंट को फेवर कर रहे हैं। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल आठ केसेस हैं जो इसको फेवर कर रहे हैं। तो प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, एट अपॉन थर्टी सिक्स, ये हो जाएगा two upon nine I guess, हाँ टू अपॉन नाइन हो जाएगा। और मैं ऊपर लिख देता हूँ सवाल क्या था कि दो डाई रोल हुए हैं, आ, सम या तो सेवन आए या इलेवन आए, इसकी प्रोबेबिलिटी आपको बतानी थी। तो इस तरीके से आप बताओगे।